Hey YouTube family, welcome back to the channel guys. कैसे हैं दोस्तों आप लोग? होप करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। तो गाइस आज आए हुए हैं Shree Sanmati Enterprises और आपके सामने प्रेजेंट है ऑल न्यू 2022 की Scram और 2022 मैन्युफैक्चरिंग की Himalayan, जो कि आपके सामने ग्रेफाइट ब्लैक कलर में है, और एक आपके सामने Scram 411 है जो कि रेड और वाइट कलर के साथ प्रेजेंट है गाइस। तो आज का थंबनेल और टाइटल आप सबने पढ़ ही लिया होगा। तो आज ये दोनों का करने वाले हैं फुल डिटेल कंपेयरिंग कि दोनों में कंपनी आपको क्या कुछ चेंज देती है, कौन सी बाइक वैल्यू फॉर मनी है और कौन सी बाइक आपको परचेज करनी चाहिए 2022 में। इस वीडियो में मैं आपको वो सारी डिटेल्स बताऊंगा। आपके जो भी डाउट्स होंगे ये दोनों बाइक को लेके वो इस वीडियो में क्लियर कर देंगे दोस्तों। तो वीडियो को पूरा देख लेना। अगर वीडियो यूजफुल लगा तो एक लाइक एक कमेंट जरूर करना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। स्टार्ट करते हैं दोनों के फ्रंट से दोस्तों। तो फ्रंट लुक आप लोग देख लो, दोनों ही अपने लेवल में बहुत ज़्यादा अच्छी है। एक आपको Scram दिख रहा होगा और एक आपको दिख रहा होगा Himalayan. Himalayan के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको विजिबल विंडशील्ड देखने के लिए मिलेगा, हैलोजन बल्ब सेटअप मिल जाएगा, दो इंडिकेटर्स बल्ब में मिल जाएंगे जो कि आपको Scram में भी देखने के लिए मिलेगा। फेंडर आपको दो मिलेगा जो कि Scram में आपको सिंगल फेंडर कंपनी प्रोवाइड कर दे रही है, जिसमें अगर आप Himalayan में ऑफ रोडिंग करेंगे तो आपको मड से ज़्यादा हेल्प Himalayan करेगी। बात करें इसके लुक्स के बारे में Scram में, तो यहाँ पर सबसे पहले आपको royal enfield का बैजिंग हो जाएगा, मिला, मिल जाएगा। यहाँ पर आपको कंसोल मिल जाएगा। ये जो जगह खाली, यहाँ पर आप एसेसरीज इंक्लूडेड अपना नेविगेशन मीटर लगा सकते हो। यहाँ पर आपको हैलोजन बल्ब सेटअप मिल जाएगा। इंडिकेटर्स आपको सेम मिलेंगे जो कि आपको Himalayan में ही मिलते हैं। टेलीस्कोपिक सस्पेंशन आपको दोनों में ही मिल रहा है दोस्तों, 41 mm का। जो व्हील ट्रैवल है वो बस कम मिल रहा है आपको। इसमें आपको मिल जा रहा है 190 mm का और आपको Himalayan में 200 mm का मिल रहा है, तो उससे ऑफ रोडिंग करने में आपका ज़्यादा ईजी होगा। बात करें दोनों के टायर साइज़ के बारे में तो वो भी आप देख सकते हैं। Scram का टायर साइज़ आपको थोड़ा चौड़ा मिलता है और यहाँ पर आपको डुअल डिस्क मिल जा रहा है कंपनी की तरफ से। दोनों में ही आपको 300 mm का डिस्क मिल जा रहा है। टायर साइज़ के बारे में बता देता हूँ तो 100 बाई नाइन्टी का टायर साइज़ मिल रहा है और 19 इंच के आपको उसमें एलॉय मिल जा रहे हैं देखने के लिए। वहीं बात करें Himalayan के बारे में तो Himalayan में आपको टायर साइज़ जो मिल रहा है 90 बाई नाइन्टी का मिल रहा है और 21 इंचेस की स्पॉक कंपनी प्रोवाइड कर दे रही है। और यहाँ पर भी आपको मिल जा रहा है डिस्क 300 mm का और इसमें आपको मिल जा रहे हैं डुअल चैनल एबीएस और Scram में आपको स्विचेबल एबीएस कंपनी प्रोवाइड कर दे रही है। यहाँ पर आपको डुअल कैलिबर्स देखने के लिए मिल जाएंगे कि फ्रंट में आपको डुअल कैलिबर्स कंपनी प्रोवाइड कर दे रही है और रियर में आपको सिंगल कैलिबर्स कंपनी प्रोवाइड कर दे रही है दोनों में ही। तो ये तो बात होगी फ्रंट के बारे में। फ्रंट में आप जैसे कि आप सबने अभी देखा ही होगा वीडियो में कि क्या कुछ चेंज है। तो अब बात कर लेते हैं दोनों के साइड लुक्स के बारे में गाइस। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रंट में आपको फेंडर मिल जा रहे हैं, एक में दो, एक में आपको सिंगल फेंडर मिल रहा है। उसी तरह से यहाँ पर आपको एक छोटा सा टैंक काउल कंपनी प्रोवाइड कर दे रही है जिसमें आपको royal enfield लिखा हुआ मिल जा रहा है। और कलर कॉम्बिनेशन के बारे में बात करें गाइस तो आपको सिर्फ Scram में ही ये कलर ऑप्शन मिलता है, आपको Himalayan में देखने के लिए नहीं मिलेगा, जो कि आप लोग देख सकते हो।
और अगर हिमालयन के बारे में बात करें गाइस तो हिमालयन में आपको complete crash guard company provide करती है। वो कोई एसेसरीज में नहीं आती है, वो कंपनी फिटेड आती है। तो ये एक बहुत ही अच्छा प्लस पॉइंट मिलता है आपको हिमालयन में। अगर आप इससे ऑफ रोडिंग करते हो और गिरने के चांसेस रहेंगे तो आपका टैंक को ये फुल्ली गार्ड करेगा। टैंक कैपेसिटी आपको दोनों में ही 15 लीटर्स की मिल जाती है। टैंक कैपेसिटी में कोई चेंजेस नहीं मिलते हैं। कलर कॉम्बिनेशन के बारे में बात करें तो आपको डार्क कलर स्क्रैम में भी देखने के लिए मिलेगा, लेकिन स्क्रैम का जो ये वाइट और रेड कलर का ऑप्शन है ये आपको उसमें देखने के लिए नहीं मिलेगा। यहाँ पर आपको Himalayan Scram फोर वन की बैजिंग मिल जाएगी और यहाँ पर जैसे कि आपको बॉडी कलर से मैच होता हुआ मिलेगा और यहाँ पर आपको जो हिमालयन मिलेगा वो ग्रे कलर में मिलेगा। और इंजन दोनों में ही सेम है गाइस, तो उसके बारे में बाद में बात करेंगे। बात कर लेते हैं अभी अगर दोनों की सीट्स के बारे में गाइस, तो सीट आप देख सकते हैं, इसमें आपको company split seat company provide कर दे रही है राइडिंग और पिलियन दोनों के लिए, जो कि बहुत ही कंफर्टेबल है। आपको हिमालयन में 800 हंड्रेड mm का सीट हाइट मिल जाता है। वहीं बात करें Scram 411 के बारे में दोस्तों, तो यहाँ पर आपको कंपनी सिंगल सीट प्रोवाइड करी है, जो कि आपको मिल जाता है seven seven ninety five M M का। और यहाँ आपका पीछे का आप ये देख सकते हो ग्रैब रेल, टेल लाइट और ये आपका इंडिकेटर जो कि बल्ब में ही है, जो कि एट इट इज़ सेम ही आपको हिमालयन में भी देखने के लिए मिलेगा। बट उसमें आपको एक रैक कंपनी प्रोवाइड करी है जिसमें जो मैक्सिमम लोड है वो आप सेवन के तक ले जा सकते हो, जो कि आपको स्क्रैम में नहीं कंपनी प्रोवाइड करी है। तो आपको कोई एक्स्ट्रा लगेज नहीं ले जाना पड़ेगा, टांग के आराम से आप ले जा सकते हो। बाकी ऑल ओवर लुक्स और जो लाइट्स और टेल लाइट है वो आपको सेम मिलता है देखने के लिए। और आप जैसे कि बात कर लेते हैं दोनों के एग्जॉस्ट के बारे में गाइस, तो एग्जॉस्ट भी कंपनी आपको सेम देती है, बस स्क्रैम का जो बेस है वो थोड़ा सा हाई आपको मिलेगा देखने के लिए साउंड उसका, और इसमें आपको हिमालयन में नॉर्मल ही मिलता है। अब बात कर लेते हैं दोनों के रियर टायर सेक्शन के बारे में गाइस, तो वो आपको सेम मिलता है। वो आपको मिल जाता है टायर साइज 120 बाई 90 का और 17 इंच के आपको स्पोक्स मिल जाते हैं। पीछे का रेयर जो डिस्क है दोनों का वो आपको 240 mm का मिल जाता है। सिंगल कैलिबर्स कंपनी प्रोवाइड कर देती है दोस्तों, तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं सिंगल कैलिबर्स कंपनी आपको प्रोवाइड कर देती है रेयर में गाइस, जो कि आप स्क्रैम में तो स्विचेबल है, तो इसमें आप हल्के फुल्के ड्रिफ्ट कर सकते हो। और ये एक चीज़ और है कि इसमें आपको रेडियल टायर मिलता है, जो कि आपको हिमालयन में नहीं मिलता है दोस्तों। तो कॉर्निंग करने में आपको थोड़ा ईजी होगा as it is compare to Himalayan, जो कि आपको स्क्रैम में कंपनी प्रोवाइड कर दे रही है। यहाँ पर आपको सारी गार्ड मिल जा रहा है, जो कि दोनों में ही आपको कंपनी सारी गार्ड प्रोवाइड कर दे रही है। बात कर लेते हैं सस्पेंशन के बारे में गाइस, तो दोनों में ही सस्पेंशन आपको सेम मिलता है। व्हील ट्रैवल आपको 180 mm का मिल जाता है, मोनोशॉक सस्पेंशन कंपनी आपको प्रोवाइड कर दे रही है, तो ऑफ रोडिंग में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। पहले फुट पैक्स के बारे में गाइस, तो वो रिमूवेबल है। अगर आप ऑफ रोडिंग करोगे तो आप रबर वाला सेक्शन निकाल सकते हो, उसमें स्लिपरी होने के चांसेस रहते हैं, तो ये दोनों में ही आपको कंपनी प्रोवाइड करती है। और अब बात कर लेते हैं दोनों के इंजन के बारे में गाइस, तो दोनों में ही कंपनी आपको same engine same torque company provide कर दे रही है।
बात कर ले इंजन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में गाइस, तो डिस्प्लेसमेंट तो आपको 411 सीसी का इंजन मिल जा रहा है, सिंगल सिलेंडर एयर कूल्ड मिल जा रहा है और आपको जो मैक्सिमम पीएस मिल रहा है वो मिल रहा है 24.3 पीएस, जो कि आप देख सकते हो। दोनों में ही कंपनी आपको प्रोवाइड कर दे रहा है। दोनों में ही आपको सम गार्ड मिल जा रहा है, बट वो एसेसरीज इंक्लूडेड है गाइस, ये मैं आपको बता देता हूँ, जिसका अप्रॉक्स आपको प्राइस 1600 या फिर उससे ज़्यादा पड़ सकता है, मुझको भी एग्जैक्टली उसका प्रॉपर प्राइस नहीं पता। बात कर ले टॉर्क के बारे में, तो वो सबसे ज़्यादा आपको 411 सीसी की बेस्ट डिस्प्लेसमेंट बाइक में आपको मिलता है 32 N M four thousand five hundred R P M में गाइस। ऐसी आपको कोई भी ट्यूरिंग बाइक में देखने के लिए नहीं मिलेगा जिसका टॉर्क इतना ज़्यादा अच्छा है। तो ऑफ रोडिंग करने में आपको दोनों ही बाइक में बहुत मज़ा आएगा। स्क्रैम के बारे में बात करें गाइस, तो स्क्रैम को कंपनी ने सिटी प्लस ऑफ रोडिंग दोनों के लिए बनाया, पर हिमालयन को सिर्फ ऑफ रोडिंग के लिए बनाया गया है गाइस। तो अगर आपको ऑफ रोडिंग या फिर लॉन्ग राइड करनी है तो आप हिमालयन के साथ स्विच कर सकते हो। नंबर्स ऑफ गियर्स आपको दोनों में ही फाइव कंपनी प्रोवाइड कर देती है, जो कि आपको मिलता है वन डाउन और फोर अप, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। और लुक्स में चेंजेस हैं, स्पेसिफिकेशंस में तो कोई चेंजेस नहीं है। कलर में आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं पता चलेगा। अगर बात करें इसके सिर्फ लुक्स के बारे में, तो हाँ लुक्स में आपको थोड़ा चेंजेस पता चल जाएंगे। और बात कर लेते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में, तो हिमालयन का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने ही से लगता है कि फुल्ली लोडेड इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है आपको। टैकोमीटर, डिजिटल मीटर, यहाँ पर आपको सबसे अच्छा मेरे को जो लगता है वो आपको टैकोमीटर मिल जाता है एनालॉग में, तो वो बहुत अच्छा है। यहाँ पर आपको नेविगेशन मीटर मिल जाता है और स्पीडोमीटर मिल जाता है, टाइम मिल जाता है। तो ये फुल्ली फीचर बाइक आपको कंपनी कंपनी प्रोवाइड करती है। जैसे कि आप देख सकते हो स्विच भी इसके जो रहते हैं वो आपको बहुत अच्छे मिलते हैं, जो कि सेम है दोनों में, स्विच में कोई भी ज़्यादा चेंजेस नहीं है। यहाँ पर आपको किल स्विच मिल जाता है, हज़ार लाइट का बटन मिल जाता है आपको, नीचे में सेल्फ मिल जाता है, और जो कि आपको सेम पहले जो आता था वही चीज़ मिल रहा है। और साइड स्टैंड सेंसर तो कंपनी आपको प्रोवाइड कर दे रही है, तो वो अच्छा है। यहाँ पर आपको एक सिंगल कंसोल मिल जाता है, जो कि आपने मेटियोर में देखा होगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। यहाँ पर जो जगह खाली यहाँ मैंने कहा था वो आपको एसेसरीज इंक्लूडेड आपका नेविगेशन मीटर लग के आ सकता है अगर आप चाहोगे। यहाँ पर अगर स्विचेस के बारे में बात करें तो दोनों में ही आपको clip on switches company provide कर देती है, जो जो कि क्वालिटी वाइज आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। क्वालिटी में स्विचेस बहुत ज़्यादा अच्छे मिलते हैं। कर लेते हैं अब डायमेंशंस के बारे में गाइस, तो हिमालयन का वेट आपको मिल जाता है 200 केजी का और स्क्रैम का मिल जाता है 185 केजी का। ऑल ओवर दोनों के लेंथ के बारे में बात करें तो हिमालयन का आपको मिल जाता है 2190 mm का और स्क्रैम का मिल जाता है 2160 mm का। तो स्क्रैम थोड़ी छोटी है, वाइट दोनों का सेम है, 840 mm का है। हाइट में भी अंतर है गाइस, आपको स्क्रैम मिल जाती है one one thousand one one hundred sixty five M M की और हिमालयन मिल जाती है 1370 mm का। व्हील बेस दोनों का अंतर है गाइस 1400 65 जो कि आपको हिमालयन में देखने के लिए मिलता है और स्क्रैम में आपको मिल जाता है 1455 mm का। ग्राउंड स्पेस दोनों का डिफरेंस है गाइस। अधिकतर जितने भी वीडियो मैंने देखे हैं उसमें सबने कहा है कि दोनों का ग्राउंड स्पेस सेम है, बट नहीं, दोनों का ग्राउंड स्पेस सेम नहीं है। हिमालयन में आपको मिलता है 220 mm का और स्क्रैम में आपको 200 mm का मिल जाता है। सीट हाइट भी डिफरेंस है गाइस, 800 mm का आपको हिमालयन में मिलता है और स्क्रैम में आपको 790 mm का मिलता है गाइस। तो गाइस अब बात कर लेते हैं इसके लास्ट पॉइंट के बारे में जो कि है इसका प्राइस गाइस। तो स्क्रैम का प्राइस एक्स शोरूम आपको पड़ जाएगा टू लाख थ्री थाउजेंड के आसपास और ऑन रोड आपको पड़ जाएगा two lakh forty two two lakh forty five के आसपास गाइस। और वहीं बात करें एज़ कंपेयर टू हिमालयन तो उसका प्राइस उससे लगभग पाँच या फिर दस पंद्रह हज़ार रुपये का ही अंतर है, तो वही टू सिक्सटी आपको ऑन रोड पड़ जाएगा गाइस। तो आपकी सिटी में जो भी प्राइस चल रहा हो ये दोनों का मुझे कमेंट के थ्रू ज़रूर बताएं। तो गाइस होपफुली ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल हुआ होगा। अगर कोई भी डाउट रह गया होगा तो मुझे कमेंट के थ्रू ज़रूर पूछ लीजिएगा, मैं कोशिश करूंगा कि आपके हर कमेंट का जवाब दूं। और अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक एक कमेंट जरूर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो guys bye and take care.